अपने जीवन साथी को छोड़कर लिव इन रिलेशन में रह रहे प्रेमी युगल धमकी मिली तो पहुंचे एसपी दफ्तर। Churu जिले की Ratangarh तहसील के गांव सिमसिमिया की एक शादीशुदा महिला ने अपने पति का साथ छोड़कर दो बेटियों के पिता का हाथ थाम लिया। दोनों को अपने जीवन साथी का साथ इतना नागवार गुजरा कि वे अब लिव इन रिलेशन में रह रहे हैं। दोनों को धमकी मिली तो वे सुरक्षा के लिए एसपी दफ्तर पहुंचे। एसपी दफ्तर में Ratangarh तहसील के गांव सिमसिमिया की 23 वर्षीय मैना ने बताया कि जब वह नाबालिग थी तभी उसकी शादी साल 2016 में नौसरिया गांव के एक व्यक्ति से कर दी गई थी। उसका पति शराब पीकर मारपीट करता था, जिससे वह परेशान थी। अभी वह अपने पीहर सिमसिमिया में रह रही है। गांव गोलसर के 26 वर्षीय बाबूलाल सोनी से उसकी जान पहचान चार साल से है। गांव सिमसिमिया में बाबूलाल के चाचा की ज्वेलरी की दुकान है, जहां वह काम करता था। इसी दौरान दोनों की जानकारी हुई और वे मोबाइल पर बातें करने लगे। बाबूलाल भी शादीशुदा था, जो दो बेटियों का पिता है। बाबूलाल की 2019 में अनखोलिया गांव की एक युवती से शादी हुई थी। पत्नी से उसका मतभेद था और तीन साल से उसकी पत्नी पीहर में रह रही थी। चार साल पहले मैना उसकी जिंदगी में आई और दोनों में प्रेम प्रसंग चलने लगा। इकतीस जनवरी 2024 को मैना और बाबूलाल सोनी ने घर छोड़ दिया और आगरा चले गए। यहाँ आगरा तथा वृंदावन में घुमाई करने के बाद वे जयपुर आए, जहाँ उन्होंने लिव इन के दस्तावेज बना लिए। पति और ससुराल पक्ष के लोगों ने Ratangarh थाने में मैना की गुमशुदगी दर्ज करवाई। उन्होंने बताया कि अब उन्हें जान से मारने की धमकी मिल रही है, इसलिए दोनों सुरक्षा के लिए एसपी दफ्तर पहुंचे। मैना के एक बेटा भी है।